हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah. My name is Nupur Sharma. बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं glimpses of india. भाई glimpses of india यानी india के थोड़ी थोड़ी सी झलक जो है हम लोग देखने वाले हैं। कहते हैं india इतना खूबसूरत है, फॉरेन कंट्री घूमने की जरूरत नहीं है हमें। अगर हम अपने पूरे लाइफ में india घूमते रहेंगे तो भी खत्म नहीं होगा, ठीक है। इतनी सारी प्लेसेस हैं वहां विजिट करने के लिए। यहाँ इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम लोग तीन पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। जी हाँ, तीन जो है इसके पार्ट्स हैं, तीन अलग-अलग स्टेट्स को हम लोग यहाँ देखेंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले we are going to talk about a baker from Goa. भाई गोवा का नाम सुनते ही हमें याद आते हैं सुंदर सुंदर बीचेस, ठीक है, और बहुत सारी मूवीज जिसमें गोवा को पिक्चराइज किया हुआ है। लेकिन यहां हम लोग गोवा का वो बीच वाला साइड नहीं देखेंगे, वो पार्टी वगैरह नहीं देखेंगे। हम लोग यहां देखेंगे एक बेकर के बारे में, बात करेंगे एक बेकर के बारे में। बेकर समझते हो भाई, ब्रेड्स जो बनाते हैं, केक्स जो बनाते हैं, बेकरी जिनकी होती है उसे बोलते हैं बेकर फ्रॉम गोवा। भाई बच्चों ऐसा कहा जाता है कि गोवा में ना पोर्टुगीज लोग रहा करते थे। india में बहुत सारे लोगों ने जो है वो एनक्रोचमेंट करी, बहुत सारे लोग जो है वो आए, ब्रिटिशर्स आए, फ्रेंच आए, ठीक है, पोर्टुगीज भी आए, ऐसे करते पोर्टुगीज भी आए। और पोर्टुगीज की झलक जो है आज भी आप लोग गोवा में देख सकते हो बच्चों, ठीक है। आज भी अगर आप गोवा जाते हैं तो गोवा में आपको पोर्टुगीज कल्चर जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। पोर्टुगीज कल्चर को आप लोग देख सकते हो, जैसे ये है एक प्लेस वहां पर जहां पोर्टुगीज कल्चर को एक्सप्लोर कर सकते हो। तो यहाँ ये चैप्टर ही पोर्टुगीज लोगों के बारे में है। यहाँ क्या है, elders in Goa reminiscing nostalgically about, reminiscing यानी कि यहाँ जो गोवा के एल्डर्स हैं, यानी कि गोवा के जो पुराने बुजुर्ग हैं, वो याद कर रहे हैं उन पुराने दिनों को नॉस्टैल्जिकली। नॉस्टैल्जिकली मतलब क्या होता है? नॉस्टैल्जिकली होता है जब हम लोग अपने जो पास्ट को लेके बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं। तो यहाँ वो लोग याद करें good good old Portuguese days के बारे में कि जब पोर्टुगीज लोग यहाँ रहा करते थे तो वो दिन कितने अच्छे थे, ठीक है, और जो पोर्टुगीज लोग थे वो कितने अच्छे थे, वो समय कितना अच्छा था। और एक बहुत चीज फेमस थी पोर्टुगीज पीपल के बारे में, that is their famous love for loaves of bread. जी हाँ, लोव्स ऑफ ब्रेड, उन्हें ब्रेड के लिए उनके मन में बहुत ज्यादा प्यार था। जैसे हम लोग चपाती खाते हैं, राइस खाते हैं, तो वो लोग ब्रेड खाते हैं, उनके लिए कार्ब्स का सोर्स जो है वो ब्रेड है। तो ब्रेड भाई इतनी जरूरी है तो बेकर भी जरूरी होगा। कहते हैं कि जब वो बेकर्स हुआ करते थे, पहले जो बेकर्स हुआ करते थे वो बहुत ही ज्यादा फेमस हुआ करते थे, बेकर के बिना काम नहीं चलता था। हालांकि आज भी बेकर के बिना काम नहीं चलता। आज भी आप लोग देख सकते हो, क्या देख सकते हो, मेकर्स ऑफ ब्रेड को ईटर्स वैनिश्ड, जो खाने वाले हैं वो तो जा चुके हैं, वैनिश हो गए, यानी पोर्टुगीज पीपल तो यहाँ से जा चुके हैं, ठीक है, लेकिन bakers, moulders, mixers still there. Bakers, moulders, mixers आज भी यहाँ पर हैं, यानी ब्रेड बनाने वाले आज भी हैं। Age old time tested furnaces यहाँ पर हैं। एज ओल्ड टाइम टेस्टेड यानी कि बहुत पुरानी, जो समय को मात दे चुकी हैं, यानी कि वो फर्नेसेस आज भी जिंदा हैं जिनमें आपको जो है ब्रेड बनती हुई नजर आ जाएगी। आप गोवा जाएंगे ना, गोवा में बेकरीज बहुत फेमस है। आप गोवा में, साउथ गोवा में जाते हैं तो साउथ गोवा में आज भी कई ऐसे लोग हैं जिनके घर में बेकरीज बनी हुई हैं। वो बिल्कुल पोर्टुगीज कल्चर को उन्होंने अडाप्ट किया हुआ है, बिल्कुल गोवन कल्चर और पोर्टुगीज कल्चर का मिक्स्ड है। और आज भी वो अवन में नहीं बनाते हैं, वो मतलब एज ओल्ड फर्नेसेस, वो जो फर्नेसेस भट्टी जो है उसमें प्रॉपरली वो ब्रेड बनाएंगे, बिस्किट्स बनाएंगे। और आज भी आप उस टेस्ट को जो है वो ऑब्जर्व कर सकते हो। आज भी आपको वहां पर बेकर जो है ना, ये जो पादेर जो है वो आपको दिख जाएंगे। आज भी आपको ब्रेड बेचने वाला वहां मिल जाएगा, ठीक है। पहले अलग तरीके से आता था, ठीक है, कैसे आता था वो हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन आज आपको वो साइकिल पे पॉपो करता हुआ मिल जाएगा। उसने साइकिल के पीछे एक बड़ा सा बास्केट रखा होगा, नीले रंग से उसे कवर कर रखा होगा। लेकिन पहले किस तरह से आता था ये आपको पता है? पहले आता था झंझंग की आवाज के साथ। कहते हैं कि fathers not alive, son still carries on the profession. Father जिंदा नहीं है, वो जो पुराने बेकर्स थे वो जिंदा नहीं है, लेकिन उनके बेटे बच्चों आज भी जिंदा है जो इस प्रोफेशन को कैरी किए हुए हैं। आज भी जैसे मैंने आपको बोला वहां आपको बेकर्स जो हैं वो नजर आ जाएंगे। Baker Pader in Goa in author's childhood. यहाँ जो ऑथर है वो अपने चाइल्डहुड के बारे में, यानी कि अपने बचपन के बारे में वो बात करता है कि बचपन में क्या होता था, बचपन में मैंने कैसे जो है वो देखा है, किस तरह से बेकर हुआ करता था। बेकर को वो बोल रहा है फ्रेंड, बेकर उनका फ्रेंड भी था, कंपेनियन भी था और उनका गाइड भी था। जी हाँ, वो जो है वो तीनों था। क्यों ऐसा क्यों बोलते हैं? ऐसे इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो कई बार आता था, दिन में दो बार जो है वो आता था। होता है ना कि आपकी गली में भी अगर कोई हॉकर जो है वो डेली आ रहा है तो आप उसके साथ थोड़े से फेमिलियर हो जाते हो, आपको ऐसा लगता है कि यार ये तो आने जानी रोज की ही बात है। तो बेकर को, पादेर को जो है वो लोग बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन मानते थे, जो दो दिन में, मतलब दिन में दो बार कम से कम उनके पास आता था, एक बार जाते हुए और एक बार आते हुए। जब वो आता था तो बच्चे बहुत एक्साइटेड हो जाते थे। बच्चे जो है ना उसकी बास्केट को बहुत क्यूरियसली देखते थे। बच्चे तो कितने क्यूरियस होते हैं। जब वो अपने साथ बास्केट लेकर आता था, एक तो अपने साथ वो बैम्बू स्टिक लाता था, और बैम्बू स्टिक की आवाज कैसी थी, झंग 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 की आवाज करते हुए आता था, शोर करते हुए आता था। और फिर जब आता था तो अपनी बास्केट को उस डंडे के ऊपर वर्टिकली सीधा रख के डंडे के ऊपर उसको रख देता था। ये भी उसका टैलेंट था, ठीक है। तो बच्चे उसके अंदर झांक के देखते थे, कभी कहीं चढ़ जाते थे, कभी कहीं, और बस उसकी बास्केट में देखना चाहते थे कि वो क्या लेकर आया है। बच्चे जैसे क्यूरियस होते ही है। तो वो अपने साथ लेकर आता था ब्रेड बैंगल्स। ये देखो, ये जो ब्रेड बैंगल्स हैं, ऐसी ब्रेड बैंगल्स अपने लिए लेकर आया करता था। बच्चों को ब्रेड के लिए कोई एक्साइटमेंट नहीं थी कि वो ब्रेड लाएगा, फिर ब्रेड जो है हम लोग खाएंगे।
नहीं, बच्चे एक्साइटेड होते थे बैंगल्स के लिए, जो कभी-कभी स्वीट भी हुआ करती थी, मीठी भी हुआ करती थी। और बच्चे उसे कहते कैसे खाते थे? बच्चे खाते थे बिना ब्रश किए। जी हाँ, बिना ब्रश किए। पेरेंट्स बोलते थे बच्चों ब्रश कर लो, तो वो कहते थे कि शेरों ने भी कहाँ मुंह धोए हैं, टाइगर भी कभी अपना माउथ वॉश करता है, और जब हम गरम गरम चाय पियेंगे तो सारा का सारा माउथ वॉश हो ही जाएगा वैसे ही, ठीक है। तो ब्रश करने की क्या इंपॉर्टेंस है। और वैसे भी ब्रश करना उस टाइम पर बड़ा इंपॉर्टेंट था भाई। पहले आपको जो है वो आ, क्या कहते हैं, दातुन ढूंढना पड़ता था, मैंगो की स्टेम ढूंढनी पड़ती थी, फिर उसके बाद दातुन करना पड़ता था। तो यहाँ जो है ऑथर भी बड़े ही आ, मतलब मज़े से अपने पुराने चाइल्डहुड डेज को याद कर रहा है, याद कर रहा है उस पादेर को जो उसके घर में रोज़ दिन में दो बार आया करता था, एक बार जाते हुए और एक बार आते हुए, मतलब वापस आते हुए जब उसकी बास्केट पूरी खाली हो जाती थी। उसके बाद क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ बेकर। बेकर के बारे में इतनी ज्यादा बात क्यों की गई है, पूरा पूरा चैप्टर क्यों लिख दिया है? क्योंकि बेकर की बहुत इंपॉर्टेंस है बच्चों गोवा में। क्यों इंपॉर्टेंस है? क्योंकि मैरिज गिफ्ट्स जो है वो मीनिंगलेस है, ब्रेड्स के बिना, जो बोल्स वगैरह है उनके बिना जो है वो मीनिंगलेस है। मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है ब्रेड जो है, आपको मैरिज गिफ्ट में ब्रेड्स जो है वो देते हैं। सैंडविचेस ऑन एंगेजमेंट, जो लेडीज हैं, जो औरतें हैं, जब उनकी बेटी की एंगेजमेंट होती है तो वो सैंडविचेस बनाती हैं, मतलब जो भी लोग उनके आए होते हैं उनके घर में, तो उनको सैंडविचेस जो है वो खिलाए जाते हैं। जैसे हमारे यहाँ शादी होती है तो हमारे यहाँ पूरियाँ तली जाती है, भटूरे तले जाते हैं, तो उनके यहाँ सैंडविचेस जो है दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट, वो बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ cakes and bolinas must on Christmas, जो केक्स और बॉलिनाज, बॉलिनाज की इमेज मैंने आपको दी हुई है, yes these are called bolinas, ये भी एक स्वीट कोकोनटी फ्लेवर का एक ब्रेड टाइप जो है वो होता है, तो वो बहुत फेमस है और क्रिसमस के लिए दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो मतलब बेकर कितना इंपॉर्टेंस है उसका ये आप समझ सकते हो कि एक विलेज में बेकर का होना कितना ज़रूरी था, क्योंकि हर ओकेजन जो है विदाउट बेकर वाज इनकम्प्लीट, मतलब उसके बिना कुछ था ही नहीं। साथ में status and appearance of baker, अब बेकर के बारे में इतना बात कर रहे हैं तो पता तो करें कि बेकर दिखता कैसा था। भाई पहले के टाइम पे बेकर इस तरह की जो है, एक इस तरह की मैंने खैर ड्रेस नहीं दी है, कबाई पहनता था। कबाई का मतलब होता है एक लॉन्ग स्कर्ट टाइप ड्रेस होती है, ऐसे लंबी सी एक ड्रेस जो है वो होगी। ट्रेडिशनली वो कबाई पहनता था। लेकिन जब चाइल्डहुड की बात करें, ऑथर के चाइल्डहुड की बात करें, तो ऑथर के चाइल्डहुड में वो कैसे ड्रेस पहनता था? वो पहनता था एक शर्ट और एक हाफ पैंट जो नीज से नीचे जाती थी, घुटनों से नीचे जो है वो जाती थी। वो कहते हैं कि आज भी अगर कोई घुटनों से थोड़ी नीचे पैंट को पहनेगा, भाई एक तो केपरी होती है जो नीज तक जाती है, एक पैंट होती है जो थोड़ी लंबी जाती है, एक होती है जो उसके बीच में होती है, नीज से थोड़ी नीचे जाती है और आ, मतलब एंकल से थोड़ी ऊपर होती है। तो आज भी अगर कोई पहनता है तो उसको बोलते हैं कि तुम पादेर की तरह जो है वो लग रहे हो। और कब बोलते हैं पादेर से कंपेयर करते हैं? जब किसी का फिजिक बहुत प्लम्प हो।
कहते हैं कि बेकर का स्टेटस, बेकर का इकोनॉमिकल जो कंडीशन थी वो इतनी अच्छी हुआ करती थी पुराने ज़माने में कि मतलब उसके बिना गुजारा तो था नहीं, जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा। तो वो बहुत ही मोटे ताज़े जो है वो दिखा करते थे, बिल्कुल जैक फ्रूट लाइक उनकी फिजिक होती थी। जैक फ्रूट पता ना आपको, कटहल, कटहल जो है वो कितना मोटा ताज़ा होता है, तो कटहल के साथ जो है उनके आ, मतलब लुक को, अपीयरेंस को कंपेयर किया गया है। कहते हैं आज भी अगर कोई मोटा सा बंदा दिखता है ना जिसकी कटहल जैसे फिजिक होती है, तो उसे बोला जाता है कि तुम you look like ए पादेर की, वो बिल्कुल तुम पादेर की फैमिली के लग रहे हो, क्योंकि कहते हैं कि बेकर की फैमिली कभी भूखी नहीं मरती थी, ठीक है, they never starved, क्योंकि उनके पास हमेशा उनका प्रोफेशन जो है वो बहुत ही कैसा था, प्रॉफिटेबल, प्रॉफिटेबल बिजनेस जो है उन लोगों का था। तो ये आप देख सकते हो that profitable business in the past, plump physique. कैसी थी उनकी फिजिक बच्चों? फिजिक उनकी बहुत ज्यादा प्लम्प थी, मोटी ताजी जो है वो थे। तो ये हो गया बेकर के बारे में, ठीक है। बेकर के बारे में आपको ये सारी चीजें याद रखनी है बच्चों कि किन के बारे में बात हो रही है, पोर्टुगीज डेज के बारे में, बेकर्स की क्या इंपॉर्टेंस थी, कैसे सभी के सभी फंक्शंस और रिचुअल्स जो हैं उनके बिना अधूरे थे। तो ये है बेकर की जो है वो इंपॉर्टेंस। तो चलिए आगे वाले पार्ट में चलते हैं हम, that is Coorg. भाई कुर्ग के बारे में जब ये चैप्टर आप लोग पढ़ते हो तो आपको पता है कैसा लगेगा, जैसे कि आप ज्योग्राफी का कोई चैप्टर पढ़ रहे हो जिसमें आप लोग फ्लोरा फौना लोकेशन जो है वो बिल्कुल पढ़ रहे हो, लेकिन हमें मजा बहुत आता है क्योंकि कुर्ग जो है वो क्या है, heart and soul of India. जी हाँ, कुर्ग को बोला जाता है heart and soul of India, ये आपको याद रखना है, ये heart and soul of India, क्योंकि वो इतना ज्यादा खूबसूरत है, सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है वो कर्नाटका का। मैं आपको एक बात बताती हूँ कि अगर बहुत सारे लोग जो है ना उनकी बकेट लिस्ट में होता है कि वो कुर्ग जाएंगे। बकेट लिस्ट समझते हो कि जो हम लोग काम करेंगे अपनी लाइफ में, एक बार हमें मरने से पहले ये काम जरूर करना है। तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ट्रैवल एंथुसियास्ट होते हैं, जिन्हें ट्रैवल करना बड़ा पसंद होता है, वो कहते हैं कि हम ना एक बार अपनी लाइफ में कुर्ग जरूर जाएंगे, इतना खूबसूरत है। वो है smallest district of Karnataka. Location क्या है उसकी? Midway between Mysore and coastal town of Mangalore. Mysore और कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलोर के बीचों बीच है। इसका 30% एरिया एवरग्रीन फॉरेस्ट से कवर है। एवरग्रीन फॉरेस्ट समझते हो ना बच्चों? एवरग्रीन फॉरेस्ट जो हमेशा हरे भरे रहते हैं, जहां हमेशा बारिश होती रहती है। तो इसका वेदर भी कैसा है? मोस्टली रेनी, हर वक्त उसमें बरसात होती रहती है। इतनी बरसात होती है कि टूरिस्ट वहां नहीं आ पाते हैं, जो रेनी सीजन होता है, इतना ज्यादा वेदर खराब होता है। परफेक्ट सीजन कब है? परफेक्ट सीजन है उसका सितंबर टू मार्च। परफेक्ट वेदर होता है सितंबर टू मार्च, और ये टूरिस्ट सीजन है। मतलब टूरिज्म के लिए, टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से कुर्ग जैसी जगह नहीं है। कुर्ग इतना ज्यादा जो है वो खूबसूरत है। वहां के बच्चों लोग कैसे हैं, मतलब सबसे पहले बोल लेते हैं कि वहाँ के लोग कैसे हैं। लोग वहाँ के बहुत ही हॉस्पिटेबल हैं। आप किसी कुर्गी के घर में जाओगे, कुर्गी जिन्हें कि कोडावू भी कहते हैं, आप किसी कोडावू के घर में जाओगे तो बहुत हॉस्पिटेबल है। हॉस्पिटेबल यानी बड़ी अच्छे से आपका आदर सत्कार करेंगे, ठीक है, हॉस्पिटेबल उसी को कहते हैं। साथ ही साथ वो आपको अपनी स्टोरीज ऑफ वैलर सुनाएंगे, यानी अपनी महानता, अपनी ब्रेवरी की कहानी जो है वो सुनाएंगे। इतने ज्यादा ब्रेव होते हैं कि जो कुर्गी रेजिमेंट है, कुर्गी रेजिमेंट जो है वो मोस्ट डेकोरेटेड है। कई बच्चे इसका मतलब नहीं समझ पाते हैं। मोस्ट मतलब सबसे ज्यादा डेकोरेटेड का मतलब होता है सबसे ज्यादा उन्हें मेडल्स मिले हुए हैं। एक वो कहते हैं ना कि एक आर्मी पर्सन की या एक पुलिस वाले की पहचान क्या होती है, कैसे वो होती है कि उसको कितने मेडल्स मिले हैं। तो उसको कुर्गी रेजिमेंट को, रेजिमेंट समझते हो ना बच्चों, रेजिमेंट होता है टुकड़ी जो होती है, जैसे कि एक पंजाब रेजिमेंट है, राजपूत रेजिमेंट है, वैसे कुर्ग का रेजिमेंट बहुत फेमस है। इतने ज्यादा ब्रेव होते हैं। जनरल करियप्पा, जो जनरल करियप्पा हैं, वो जनरल करियप्पा जो है, जो फर्स्ट आर्मी चीफ जनरल थे india के, चीफ जनरल जो है वो भी कुर्ग के थे। यानी कि आप समझ सकते हो कि कितने ज्यादा ब्रेव हो गए वहां के लोग। साथ ही साथ they can carry arms without licence, बिना लाइसेंस के हथियार कैरी कर सकते हैं वो, यानी कि गवर्नमेंट को इतना ट्रस्ट है उन लोगों पर, वो जो अपना लाइसेंस है वो बड़ी सही जो है उसमें यूज करते हैं, यानी सही तरीके में यूज करते हैं, उसे गलत इस्तेमाल नहीं करते हैं उसका, और बहुत ब्रेव तो होते ही हैं, तो उन्हें बिना लाइसेंस के हथियार जो है वो मिल जाता है। साथ ही साथ टू स्टोरीज अबाउट डिसेंट, यहां पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनका डिसेंट कैसे हुआ, यानी कि ये कुर्ग के लोग हैं कहां के, इसके बारे में बहुत सारी स्टोरीज होती हैं। कहते हैं कि दो स्टोरीज हैं उनके डिसेंट के बारे में, यानी कि वो कहां से आए। सबसे पहले है एक ग्रीक स्टोरी कि वो ग्रीस के हैं, मतलब ग्रीस से है उनका जो है आ, मतलब उनका डिसेंट है। कहते हैं कि जो अलेक्जेंडर की आर्मी है, अलेक्जेंडर की आर्मी पहले यहां पर एक बार आई और यहीं पर अटक गई, मतलब वो आ तो गई, कुर्ग में आ गई, लेकिन कुर्ग से वापस नहीं जा पाई। कुर्ग से वापस नहीं जा पाई तो उन्होंने क्या किया, दैट दे सेटल्ड here, यहाँ वो सेटल्ड हो गए, यहाँ उन्होंने शादियां कर ली यहीं के लोकल लोगों से, तो जो भी थे अब लोकल लोगों से शादियां कर ली, यहीं सेटल हो गए। तो क्या है, उनके जो कल्चर की छाप थी वो सारी की सारी आपको नजर आएगी कुर्ग के किसमें, मैरिज में, रिलीजियस राइट्स में, उनके ट्रेडिशंस में। वो रिलीजियस राइट्स होते हैं, यानी कि मरने जीने पर और किसी की शादी में आपको ऐसा लगेगा यार ये तो ग्रीस, मतलब ये तो बिल्कुल ग्रीक कल्चर है, तो ग्रीक कल्चर की झलक आप देख सकते हो वहां पे। तो इसलिए बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये जब अलेक्जेंडर की आर्मी यहाँ आई थी तो इनका ग्रीक डिसेंट ही है, यानी कि ग्रीक के ही है ये, ठीक है। दूसरा अरब, एक अरब बैकग्राउंड की भी बात होती है कि इनका अरब बैकग्राउंड है। अब वो कैसे पता चलता है? वो पता चलता है कि वो पहनते हैं लॉन्ग ब्लैक कोट, एक लंबा सा ब्लैक कोट जो है वो पहनते हैं। ये मैंने यहाँ फोटो भी लगाई हुई है उसकी। तो ये कैसे लगता है, दैट रिजेंबल्स कुफिया, इसे वैसे इसे कुपिया बोलते हैं। ये जो इन्होंने पहना हुआ है ये कोडावू है, कोडावू यानी कि ये एक कुर्ग का पर्सन है और इन्होंने पहना हुआ है कुपिया।
जो ड्रेस उन्होंने पहनी है दैट इज कूपिया। ये कूपिया कैसी है? ये कूपिया बिल्कुल मिलती जुलती है कुफिया से। कुफिया जो है वो कैसी ड्रेस है जो लोग पहनते थे, अरब के लोग, अरब और कुर्ड्स के लोग जो है, कुर्ड्स जो हैं वो पहना करते थे इस कुफिया को। तो क्योंकि इनकी ड्रेस मिलती जुलती है अरेबियंस की ड्रेस से, तो बोला जाता है कि इनका अरब डिसेंट भी हो सकता है, यानी कि अरब से भी बिलोंग कर सकते हैं। अब बैकग्राउंड क्या है, दैट इज स्टिल अंडर, मतलब कि थोड़ा कंफ्यूजन है उसके अंडर, लेकिन दोनों ही जो है डिसेंट्स इसमें बोले जाते हैं। साथ ही साथ भाई यहाँ की प्लेसेस टू विजिट, कहाँ कहाँ आप लोग घूम सकते हो, ठीक है, कहाँ कहाँ आप लोग जो है वो जा सकते हो। मैंने आपको बताया कि कुर्ग बहुत सारे लोगों के बकेट लिस्ट में है, बहुत सारे लोग जो है वो कुर्ग जाना चाहते हैं। तो जाना क्यों चाहते हैं, है क्या वहां पे? वहां है ब्रह्मागिरी हिल्स, ब्रह्मागिरी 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 हिल्स है। ब्रह्मागिरी हिल्स के ऊपर चढ़कर, ये देखो ब्रह्मागिरी हिल्स की यहाँ पे एक पिक्चर लगाई हुई है। ब्रह्मागिरी हिल्स पर जाकर ना आपको क्या दिखाई देगा, आपको दिखाई देगा वहां पर पैनोरामिक व्यू, पैनोरामिक व्यू दिखाई देगा पूरे के पूरे कुर्ग का, जो उसका मिस्टी, एकदम मिस्टी यानी हल्का सा धुंध जहां उड़ रही होती है, वो आपको पूरा का पूरा व्यू दिखाई देगा। आप एक बार ब्रह्मागिरी हिल्स पे हिल्स पर क्लाइंब कर जाते हो तो बहुत मजा जो है वो आता है, बहुत ब्यूटीफुल व्यू जो है आपको नजर आएगा पूरी की पूरी वैली का। दूसरा निसर्ग धाम। निसर्ग धाम क्या है? Nisarga Dham is an island, a 64 एकड़ आइलैंड है वहां पर, बहुत ही फेमस जो है ये आइलैंड है बच्चों। इस आइलैंड में अगर आप जाते हैं तो वो भी मतलब बहुत खूबसूरत है। एक रोपवे के थ्रू, एक बार रस्सी के ब्रिज पर, रोप ब्रिज है भाई, रोप के ब्रिज पर आप लोग जाओगे, कितना एडवेंचरस है, सुनने में कितना मजा आ रहा है कि हम लोग रोप ब्रिज पे जाएंगे और हमें एक बढ़िया सा 64 एकड़ में फैला हुआ एक आइलैंड नजर आएगा, कितना सुंदर है। तीसरा, रनिंग इनटू बुद्धिस्ट मंक्स, आपको बुद्धिस्ट मंक्स वहां नजर आएंगे नियर बाइलाकूप। बाइलाकूप एक प्लेस है, उसके पास आपको वहां पर रेड ऑक्र और येलो कलर के रोब्स पहने हुए, ऑक्र होता है ऑरेंज, मतलब लाल पीले और ऑरेंज कलर की ड्रेसेस में आपको मंक्स नजर आएंगे। बुद्धिस्ट मंक्स समझते हो ना, जो बुद्धिस्ट साधु होते हैं, जो जिन्होंने पूरी दुनिया त्याग दी है, ठीक है, जिनका जिन्होंने अपना सिर भी उनका बॉल्ड हो जाता है, मतलब करवा लेते हैं, और वो मेडिटेशन जो है वो हमेशा करते रहते हैं। तो वहां मेडिटेटिव स्टेट में आपको वो हमेशा नजर आएंगे। आपको पता है जो बुद्धिस्ट मंक्स है वो ज्यादातर कहाँ जाते हैं, मेडिटेशन करते हैं, मतलब उनकी लाइफ में एक ही मोटिव होता है कि हमें मेडिटेशन करनी है, तो वो लोग करते हैं बहुत ही शांत जगह पर, बेसिकली किसी हिल वगैरह पर, और कुर्ग में बहुत ज़्यादा शांति मिलती है, तो वहाँ आपको जो है ये यूजुअली दिख जाते हैं। बहुत सारे एडवेंचर्स भी आप लोग कर सकते हैं कुर्ग में, ये आपको जो है वो याद रखना है किस तरह के एडवेंचर्स आप लोग कर सकते हैं कुर्ग में। आप लोग कर सकते हैं वहाँ पे माउंटेन बाइकिंग। माउंटेन बाइकिंग का मतलब होता है माउंटेन, मतलब माउंटेन के ऊपर बाइक को चलाना, ठीक है, साइकिल, ये बाइकिंग मतलब वो बाइक नहीं, एक्चुअली में ज़्यादातर साइकिल्स जो हैं वो चलाते हैं, उबड़ खाबड़ रास्तों में चलाना। तो जिनको बहुत ज़्यादा एड्रेनलिन रश होता है, जो बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा एडवेंचर करना चाहते हैं लाइफ में, वो ऐसा कर सकते हैं। साथ ही साथ वहाँ क्लाइंबिंग और रैपलिंग होती है। क्लाइंबिंग यानी चढ़ना और रैपलिंग यानी उतरना, पहाड़ पर चढ़ना उतरना, इस तरह के जो है आप लोग एडवेंचर स्पोर्ट्स भी कुर्ग में कर सकते हो। साथ ही साथ फौना, फौना कैसा है वहाँ का? महसीर, महसीर जो कि एक लार्ज फ्रेश वाटर फिश है, वो आपको वहां दिखेगी। वहां आपको दिखेंगे kingfisher, squirrels, elephants, langurs, birds, bees, macaws, Malabar squirrels, इस तरह के आपको मतलब अलग अलग तरीके का फ्लोरा एंड फौना जो है आपको देखने को मिलता है, ठीक है, वहां पर। तो ये एक तरह से एडवर्टीजमेंट हो गई जैसे कुर्ग के लिए कि कुर्ग जाना तो बहुत जरूरी है भाई, कितनी ज्यादा खूबसूरती हमें देखनी है। उसके बाद है आपके जो है वो क्या है, अच्छा सारी चीजें मैंने बता दी हैं, पर एक चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है कि कुर्ग का जो लोकेशन है, जो इसका वेदर है, उसके साथ साथ आपको ना उसके जो पीपल है, जो उसके लोग हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा याद रखने हैं कि वहाँ के लोग कैसे हैं और वहाँ किस तरह के हम लोग एडवेंचर्स कर सकते हैं। That is very important in lieu of exam में क्या आ सकता है। वैसे इसमें ज़्यादातर जो है ना आपको आ सकता है कि RTC, reference to context based questions आपको इसमें आ सकते हैं, तो आपको ये छोटी छोटी सी चीजें जो है ना वो याद रखनी है, ठीक है। तो कुर्ग हम लोग घूम लिए, तो चलो हम लोग असम घूमते हैं, हम जाकर असम में चलते हैं। Tea from Assam, tea from Assam भाई कि चाय जो है बहुत फेमस है असम की, ठीक है। असम की चाय जो है हम लोग बेसिकली हम लोग बोलते हैं कि असम इज टी है ये। असम में बहुत सारे आपको टी गार्डन्स जो हैं वो नजर आ जाते हैं। यहाँ पर हम लोग मिलते हैं दो मेन कैरेक्टर्स से, ठीक है, दो मेन कैरेक्टर्स हैं यहाँ पे। सबसे पहला है प्रांजुल। प्रांजुल जो है वो born and brought up in Assam, born and brought up यानी वो आसाम में ही पैदा हुआ, आसाम में ही वो पला बढ़ा है। और यहाँ प्रांजुल जो है अपने साथ लेकर जा रहा है अपने एक दोस्त राजवीर को। राजवीर को वो लेकर जा रहा है अपने घर पे। कई बार होता है ना हम अपने दोस्तों को बुलाते हैं कि चलो तुम मेरे घर चलियो, ठीक है, हम वहां पर जाएंगे, मेरा घर देखने के लिए चलो। तो ये जो है बड़ी पुराने टाइम की बात है, यहाँ जो है बहुत पुराने टाइम की बात है। दोनों के दोनों जो है इसमें हम लोग देखते हैं कि प्रांजोल जो है वो एक डिटेक्टिव नॉवल पढ़ रहा होता है, उसमें बैठकर अपनी ट्रेन में बैठकर डिटेक्टिव नॉवल पढ़ रहा है। अब आजकल के ज़माने में कौन नॉवल वगैरह पढ़ता है, बुक्स वगैरह पढ़ता है, ज़्यादातर लोग जो है मोबाइल में लगे हुए होते हैं। पर यहाँ हम लोग दो, दोनों देख दोनों दोस्त जो हैं देख सकते हैं कि वो लोग बिल्कुल अलग तरीके का काम कर रहे हैं। ये जो है वो नॉवल पढ़ रहा है और राजवीर खिड़की के बाहर देख रहा है, ट्रेन के बाहर देख रहा है, जो यूजुअली लोगों ने देखना बंद कर दिया। लोग आपको ट्रेन के बाहर देखते हुए नहीं नजर आएंगे, पर राजवीर जो है वो प्रांजोल का जो गेस्ट है, साथ ही साथ वो टी एंथुसियास्ट भी है, यानी कि उसको चाय के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी है, चाय उसे बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा उसने चाय के बारे में स्टडी किया हुआ है, जो हमें यहाँ पता चलता है। तो यहाँ की सेटिंग क्या है, स्टोरी की सेटिंग है ट्रेन जर्नी। ट्रेन जर्नी ट्रेन जर्नी जिसमें मैंने आपको बताया कि जो राजवीर है बहुत ही इंटरेस्ट के साथ खिड़की के बाहर देख रहा है, उसे बहुत ज़्यादा वहाँ पे ग्रीनरी नज़र आ रही है, ब्यूटीफुल सीनरीज वहाँ नज़र आ रही है, ग्रीनरी एवरीवेयर, हर जगह उसको हरियाली ही हरियाली नज़र आ रही है, कहीं पेड़ और पेड़ों के बाद उसको बड़े बड़े टी गार्डन्स जो है वो नज़र आते हैं। और वो बहुत एक्साइटेडली शेयर करता है प्रांजोल के साथ कि प्रांजोल देखो देखो टी गार्डन। तो प्रांजोल कहता है कि यहाँ तुम इतने सारे टी गार्डन देखने वाले हो, here you are going to see so many tea gardens to last your life time, कि पूरी लाइफ टाइम के लिए तुम टी गार्डन्स जो है यहाँ देखने वाले हो, इतने सारे हैं यहाँ पर, मैं तो यहीं पैदा हुआ हूँ। अब वो यहीं पैदा हुआ होता है तो वो उसकी लेवल ऑफ एक्साइटमेंट इतनी नहीं होती है जितनी राजवीर की होती है ऑफकोर्स। और फिर उसके बाद एक दूसरी सेटिंग है स्टेशन टू प्रांजोल्स हाउस। भाई ट्रेन जो है जब रुकती है, हॉल्ट लेती है कहाँ पर, देखिया बारी, Dekhiabari is a place in Assam, वहाँ ट्रेन जो है वो स्टॉप करती है। और फिर यहाँ प्रांजोल के पेरेंट्स उन्हें रिसीव करने आते हैं और प्रांजोल के फादर जो हैं वो एक टी गार्डन के ही मालिक होते हैं, टी गार्डन के मालिक होते हैं और वहीं जो है मालिक क्या मतलब वहाँ उसको मैनेज करते हैं और वो वहाँ जो है वो जा रहे होते हैं और रास्ते में उसे फिर से बहुत सारे टी गार्डन्स जो हैं वो नजर आते हैं। तो ये दो चीजें हो गई। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, two legends about discovery of tea. यहां राजवीर जो है वो शेयर करता है प्रांजोल के साथ कि तुम्हें पता है कि चाय कहां से बनी, चाय कहां से ओरिजिनेट हुई, उसके बारे में बड़े सारे लेजेंड्स हैं। तो प्रांजोल भी बड़ा एक्साइटेडली पूछता है कि हाँ बताओ कौन से लेजेंड्स हैं। हालांकि ये दोनों ही बिलीफ नहीं करते हैं इस पर, पर ऐसा बोला जाता है, माना जाता है। एक है सबसे पहले चाइनीज लेजेंड। चाइनीज लेजेंड के अकॉर्डिंग क्या है कि एक एम्परर था, यानी कि एक राजा था चाइना का, जो हमेशा ना बॉइलिंग वाटर यानी उबाल कर पानी पिया करता था, जैसे यूजुअली बहुत सारे लोग करते हैं। लेकिन एक दिन गलती से उसके अंदर कुछ टी लीव्स गिर गए। जब टी लीव्स यानी कि चाय की पत्ती उसके अंदर गिरी तो उसको उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगा, तो उसने बस मतलब कि यहाँ से हेंस चाय की खोज जो है हो गई। उसने देखा कि भाई कौन से पत्ते इसमें गिरे हैं जिसने इतना अच्छा फ्लेवर उसे दे दिया है, तो फिर उसके बाद टी जो है वो इन्वेंट हो गई। दूसरे लेजेंड के अकॉर्डिंग जो कि एक इंडियन लेजेंड है, इंडियन लेजेंड में एक जो है वो मंक यानी कि एक साधु थे जिनका नाम था बोधि धर्म। बोधि धर्म जो है वो मेडिटेशन कर रहे होते हैं। मेडिटेशन करते करते उन्हें नींद आ जाती है, नींद आ जाती है तो he cut off his eyelids to escape sleep. उन्होंने सोचा यार मुझे बार बार नींद आ रही है, मेरी आंखें बंद हो रही है, तो मैं अपनी पलकें ही काट लेता हूँ। आईलिड्स यानी कि अपनी पलकें, वो पलकें काट लेते हैं और पलकें जहां गिरती हैं वहां एक प्लांट जो है वो उगता है, and that plant grew up where eyelids fell. वहां जो है एक मतलब प्लांट उग गया और वो प्लांट कौन सा था, वो चाय जो है वो थी। बोलते हैं ना कि चाय को पी के नींद जो है वो चली जाती है, ठीक है। तो वहां पर जो है बोधि धर्म ने जब अपनी आईलिड्स फेंकी, वहां प्लांट उगा, टी उगी, और टी को पीने के बाद लोगों की नींद जो है वो बैनिश हो जाती थी, यानी कि चली जाती थी। तो ये दो बहुत ही इंटरेस्टिंग से लेजेंड्स जो हैं वो हैं, ओल्ड एज लेजेंड्स जो हैं, जो कि इस चैप्टर में डिस्कस किए हुए हैं। उसके बाद है ओरिजिन ऑफ टी।
एक्चुअली में वो बताते हैं कि जो ओरिजिन ऑफ टी जो कि माना जाता है, जो मतलब आ, हर जगह लिखा होता है कि माना जाता है कि क्या था, तो ऐसा बोला जाता है कि चाइना में सबसे पहले चाय पी गई थी। एज ओल्ड एज कब पी गई थी? 2700 बीसी। ये जो चाय और चीनी शब्द है, चाय चीनी, ये चाइना से ही आए हैं, ठीक है, ये वहीं से ओरिजिनेट हुए। मैंने तभी ब्रैकेट में लिखा है चाय चीनी, तो ये चाय चीनी वहीं से बना है। दूसरा है आपका यूरोप। यूरोप में कब पहुंची चाय? वो पहुंची सिक्सटीन सेंचुरी में। सिक्सटीन सेंचुरी से पहले चाय का कोई जिक्र नहीं था, मतलब हम लोग पुरानी जो टेक्स्ट पढ़ते हैं उसमें। तो यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी में चाय आई और उसे एज अ मेडिसिन पिया जाता था, as medicine more than a beverage. आज हम लोग को चाय को क्या देखते हैं, इट इज अ बेवरेज। भाई बेवरेज कई लोग नहीं समझते। बेवरेज का मतलब होता है बेटा जो हम लोग डिश, मतलब डिशेस के मेन्यू में आप लोग देखते हो ना, बेवरेज सेक्शन होता है। बेवरेज यानी कि पीने वाली आइटम जो पीते हैं, तो उसमें लिखे होता है ना हॉट बेवरेजेस, कोल्ड बेवरेजेस। तो हॉट बेवरेज में लिखा होता है टी, कॉफ़ी, ये सब। और आजकल तो कोल्ड बेवरेज भी बन गई है टी, उसमें आइस टी वगैरह लिखा होता है। तो ये बेवरेज यानी कि सिर्फ पीने के लिए हम उसे इस्तेमाल करते हैं। आज एज अ मेडिसिन हम लोग कम जो है वो यूज़ करते हैं टी को। आजकल तो बल्कि डॉक्टर्स आपको मना करते हैं that you should not consume tea, tea की जो है वो हैबिट लग जाती है दिस एंड दैट। तो लेकिन यहाँ पर ये है दैट टी को बहुत टी को बहुत इंपॉर्टेंस दी गई है। राजवीर भी इतना एक्साइटेड होता है टी की टी के बारे में बहुत कुछ पढ़ता है और वो <coughs> अपनी नॉलेज शेयर भी करता है प्रांजल के फादर के साथ। और प्रांजल के फादर कहते हैं that you have done your homework nicely, कि तुम यहाँ आए हो, तुमने अपना होमवर्क बहुत अच्छे तरीके से किया है। ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है मुझे कि होता है ना कि हम लोग कहीं घूमने जाते ना, तो घूमने जाने से पहले हम जहाँ भी जा रहे हैं, जहाँ भी जा रहे हैं, आप चाहे हिल्स पे जा रहे हो, बीचेस पे जा रहे हो, किसी मंदिर में जा रहे हो स्पेशल, तो आपको उसके बारे में थोड़ी हिस्ट्री पता होना चाहिए कि हम जहाँ जा रहे हैं बस पढ़ तो ले उसके बारे में थोड़ा बहुत। तो उसे पता है कि मैं असम जा रहा हूँ, असम में टी टी ही होने वाली है, तो टी के बारे में कुछ पढ़ लेता हूँ। तो उसने बहुत अच्छे से इसके बारे में पढ़ा था और आई होप आप लोगों ने भी बहुत अच्छे से पढ़ लिया है। यहाँ मैंने राइटर्स का नाम नहीं लिखा है, राइटर्स का नाम आपको याद करना है, याद रखना है। कमेंट सेक्शन में इनके तीनों राइटर्स के नाम जो हैं आपको लिखने हैं, आपको पता होने चाहिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको तीनों पोर्शंस बहुत अच्छे से समझ में आ गए और ये नोट्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहे होंगे। Thank you so much for this lovely class. मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye.